हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का YouTube channel Saurabh sir mathematics में। वक्त हो चला है polls की काउंटिंग का, किस किस ने वोट किया है और कितने वोट किस पोल को मिले हैं, सबसे ज़्यादा वोट किसको मिले हैं, बात करने वाले हैं और सभी के वोट के आंसर जो सही आंसर हैं उन्हें यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों polls की अगर बात की जाए तो polls सुबह छः बजे, दस बजे, एक बजे और चार बजे, सात बजे शाम तक लगाए जाते हैं, शाम के सात बजे तक। उन्हीं polls को अब सही आंसर देखते हैं क्या आए हैं। तो आज का पोल था, जैसा कि दे रखा है, मानव शरीर में वे नियंत्रण केंद्र कहाँ है जो भूख, पानी, संतुलन तथा शरीर के तापमान को विनियमित करते हैं। ऑप्शन दे रखे हैं, ए मस्तिष्क गोला गोलार्ध में, बी मेडुला ऑब्लांगेटा, सी हाइपोथैलेमस और डी अनुमस्तिष्क सेरेब्रम में। तो शरीर के तापमान नियंत्रण नियंत्रित केंद्र जो भूख, पानी, संतुलन तथा शरीर का तापमान नियंत्रित करती है वह कौन सी ग्रंथि है? तो 84% वोट मिले हैं ऑप्शन सी को। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर है 84% वोटों के साथ। और मैं सभी उन वोटरों के लिए धन्यवाद कहना चाहूँगा जो polls में पार्टिसिपेट करते हैं। नेक्स्ट हमारा था 10 बजे वाला पोल, उस विटामिन का नाम बताइए जो मस्तिष्क के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। तो मस्तिष्क के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक जो विटामिन है आपका, तो ऑप्शन मैंने दिए थे vitamin B six, vitamin B nine, vitamin B twelve और उपरोक्त सभी। ये जो यहाँ पे भी बी का नाम आ जाता है तो आपको समझ लेना चाहिए कि विटामिन बी पूरा का पूरा मस्तिष्क के लिए आवश्यक है। तो इसका आंसर रहेगा उपरोक्त सभी। जहां तक है विटामिन बी ट्वेल्व में 79% वोट्स आए हैं, तो माफ़ी चाहूँगा यह इसका सही आंसर नहीं है, क्योंकि विटामिन ए, ये A option, vitamin B six और विटामिन बी नाइन और विटामिन बी ट्वेल्व तीनों ही इस प्रश्न के आंसर हैं। यह आंसर जिन्होंने दिया है यह गलत नहीं है, लेकिन आंसर इस प्रश्न में तीनों के तीनों क्वेश्चन के आंसर हैं, क्योंकि इसमें एक ऑप्शन दे रखा है आपको उपरोक्त सभी, तो उसमें सारे के सारे आंसर समाहित हैं। नेक्स्ट आपका है अगला जो पोल था वह है रक्त जमने में कौन सा तत्व सहायक है। तो अब कौन सा तत्व सहायक है रक्त जमने में वो आपको देखना है। तो रक्त जमने में ए ऑप्शन कैल्शियम, दूसरा मैग्नीशियम, तीसरा एल्यूमिनियम और चौथा आर्सेनिक। चार ऑप्शन इसमें दिए हैं और सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं मैग्नीशियम को, लेकिन इसका राइट आंसर होगा आपका कैल्शियम। कैल्शियम की वजह से ही रक्त जमने में सहायता होती है और बाकी के मैग्नीशियम, एल्युमिनियम और आर्सेनिक का रक्त के जमने में कोई भी महत्व नहीं होता और रक्त जो जमता है उसमें विटामिन के की कमी न होने के कारण जमता है। नेक्स्ट आता है आपका, यह polls को इंफॉर्मेटिव एक polls था जो कि आपके लिए लगाया गया था कि polls का रिजल्ट देखना ना भूलें। आज शाम साढ़े आठ बजे आपको polls का रिजल्ट मिलेगा। और ये आता है शाम चार बजे का एक polls था हमारा, पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं? तो option A nitrate, option nitrous oxide. Nitrous oxide ये आंसर इसका नहीं है। तो प्यारे दोस्तों इसका आंसर सही होगा नाइट्रेट्स। जो पौधे नाइट्रोजन को ग्रहण करते हैं वो नाइट्रेट्स के रूप में ग्रहण करते हैं। नेक्स्ट आपका आता है लास्ट पोल आज शाम का छः सात बजे का, तो उस पोल को देखते हैं। लास्ट पोल है, किस रक्त वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है? तो किस रक्त वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती? Option A A B, option B O, option C A, option D B. Antibody नहीं पाई जाती है। तो इस प्रश्न का सही आंसर देखिए यहाँ पर ऑप्शन बी में जाइए। ऑप्शन बी में 78% आंसर को टिक किया गया है। कितने परसेंट? 78%। लेकिन एंटीबॉडी नहीं होते हैं, वो ऑप्शन ए आंसर आपका करेक्ट होगा। तो थोड़ा देखिए, देखने के बाद अपने आप पता चलता है कि आंसर कौन सा हमारा सही है। तो दोस्तों नेक्स्ट कल के दिन लेके आने वाला हूँ फिर से फाइव polls और उसमें आपको अपनी पूरी भागीदारी निभानी है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि polls को लाइक ज़रूर कर दिया करें और चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आगे अपने साथियों तक इन polls के आंसर लेते रहें और बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को polls में सेट करने वाला हूं, तो चैनल को छोड़कर ना जाएं, आराम से अपने आने वाले एग्जाम्स की तैयारी polls के जरिए करते रहें और इसका शाम को जो रिजल्ट निकलता है उसे ज़रूर देखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।